हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करता हूँ एक बार फिर से आपके अपने चैनल वी डबल आई सी में, और मैं अमित कुमार सोनी सभी व्यूअर्स का लेटेस्ट अपडेट नई जानकारी के साथ में हार्दिक हार्दिक अभिनंदन करता हूँ, स्वागत करता हूँ। दोस्तों, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जो भी नए व्यूअर्स हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करते चलें, शेयर भी करें वीडियो को और पसंद आता है तो लाइक करें। दोस्तों, जैसा कि हम जानते हैं कि लोक शिक्षण संचालनालय का वर्ग एक और दो माध्यमिक शिक्षक और उच्च माध्यमिक शिक्षक के दस्तावेज सत्यापन का कार्य कंप्लीट हो चुका है। जनजाति विभाग के वर्ग एक का दस्तावेज सत्यापन कंप्लीट हो चुका है और अब दोस्तों 22 तारीख से माध्यमिक शिक्षक वर्ग दो जनजाति विभाग के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का काम चालू है। दस्तावेज सत्यापन में Dpi में भी होल्ड और रिजेक्ट प्रकरण काफी आए और कई सारे छोटे-छोटे मुद्दों पर होल्ड किया गया, रिजेक्ट किया गया। और उसके बाद में दोस्तों जनजाति विभाग में भी बिल्कुल यही स्थिति चल रही है। हालाँकि उन्होंने अपने दिशा और निर्देश पहले जारी कर दिए थे और उसके आधार पर ही वेरिफिकेशन का काम किया जा रहा है। अब दोस्तों यदि हम छोटे-छोटे मुद्दों की बात करें जिनको कि होल्ड पर किया गया है, तो उसमें जैसे कि टंकण या टाइपिंग मिस्टेक होना, सरनेम में परिवर्तन होना, मार्कशीट में सरनेम में पिता के नाम में स्पेलिंग मिस्टेक होना, और दोस्तों छोटे मुद्दे और भी हैं जैसे कि आवेदन फॉर्म भरते समय कुछ डाटा फील्ड किया गया और उसके बाद में जब डॉक्यूमेंट अपलोड हुए तो वहां पर डेटा में अंतर आ गया, उसके बाद में मैन्युअली मिस्टेक्स हैं आदि इत्यादि। अब यदि हम बड़े प्रकरणों की बात करें जिनमें कि कहीं पर होल्ड किया गया है और अधिकांशतः उनको रिजेक्ट किया गया है, तो वो है डबल डिग्री का मैटर होना, Allied सब्जेक्ट का मैटर होना, क्योंकि रूल बुक में बिल्कुल स्पष्ट कर दिया था कि आपके कौन-कौन से सब्जेक्ट होना चाहिए, अतिथि शिक्षकों का एक ही सत्र में अध्यापन का कार्य करना और बीएड या एमएड की डिग्री करना। हालाँकि उसमें भी कुछ नियमों में शिथिलता बरती गई है, लेकिन कई बार क्या हो रहा है कि जो जिले में सत्यापन अधिकारी हैं वो पूर्ण रूप से नियमों को नहीं जानते और उन्हें केवल एक छोटी सी ट्रेनिंग दी जाती है, उसी ट्रेनिंग के आधार पर वो सभी नियमों का अक्षरशः पालन करते हुए अपने ऊपर कोई भी रिस्क नहीं लेते और उनको होल्ड कर देते हैं। तो दोस्तों ये कुछ बड़े-बड़े मैटर हैं, जैसा मैंने कि बताया कि इसके साथ में और भी हैं, जैसे कि फाउंडेशन कोर्स में इंग्लिश या हिंदी से एग्जाम दिया तो उनका तो रिजेक्ट होना बिल्कुल स्वाभाविक है, हालाँकि उनके द्वारा आंदोलन भी किए जा रहे हैं, केस वगैरह भी किया जा रहा है, लेकिन इससे होना कुछ नहीं है। चलिए दोस्तों अब हम एक-एक करके निराकरण करने का प्रयास करेंगे कुछ सवालों और जवाबों के माध्यम से जो कि मुझसे पूछे गए थे, और उनको मैं एक-एक करके पूरे यूजीसी के नियमानुसार और भी जो नियम और निर्देशिका जारी की गई है समय-समय पर Dpi और साथ में ही जनजाति विभाग द्वारा, उसके आधार पर आप लोगों का निराकरण करने का प्रयास करूँगा। और दोस्तों इस प्रकार से घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि होल्ड वाले जो प्रकरण हैं, जो छोटे-छोटे पार्ट हैं, उनसे किसी भी प्रकार का आगे कोई डर नहीं होगा, वो बिल्कुल क्लियर कर दिए जाएंगे। तो आइए दोस्तों चलते हैं, हम सवालों के माध्यम से आंसर देने की कोशिश करते हैं।
अब दोस्तों एक प्रश्न मेरे पास आया कि डिग्री प्लस डिप्लोमा यदि एक सेम ईयर में किए हुए हैं और उनको होल्ड कर दिया गया है तो क्या ये बिल्कुल सही होगा? तो दोस्तों इसके संबंध में हम यूजीसी के कुछ नियमों के बारे में बात करेंगे जो कि एक डिग्री और एक डिप्लोमा के एक साथ करने से संबंधित है और डबल डिग्री एक ही सत्र में एक साथ करने से संबंधित है। तो क्या कहता है यूजीसी नियम और इनके प्रकरण का आगे क्या होगा, वो भी हम इस चर्चा के बाद में उसका आंसर बताने की कोशिश करेंगे। देखिए दोस्तों, ये यूजीसी के दिशा निर्देश हैं जो कि 15 जनवरी 2016 को जारी किए गए। अब आइए इसमें आखिर क्या है। तो विषय था कि दो डिग्री पाठ्यक्रमों में एक साथ अध्ययन करने के संबंधी प्रकरण का स्पष्टीकरण। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यानी कि यूजीसी ने इस संदर्भ में विभिन्न सांविधिक निकायों का मत मांगा था। अब तक जिन निकायों ने उत्तर भेजा है वे दो डिग्रियों के लिए एक साथ अध्ययन के सुझाव का समर्थन नहीं करते। अतः सभी विश्वविद्यालय अपने डिग्री पाठ्यक्रमों के संचालन में विश्वविद्यालय अनुदान आयोग द्वारा प्रथम डिग्री और स्नातकोत्तर डिग्री प्रदान करने संबंधी 2003 के विनियमों का पालन करेंगे और जहां कहीं भी आवश्यक होगा संविधिक संबंधित सांविधिक निकायों के मानदंडों का पालन भी सुनिश्चित करेंगे। अब दोस्तों यहां पर दो पॉइंट्स समझ में आते हैं। एक तो यह है कि 2003 का यूजीसी का नियम जो कहता है कि डबल डिग्री किसी भी स्थिति में मान्य नहीं है, लेकिन उसके बाद में एक नियम और आया जिसमें कि डिग्री और डिप्लोमा को मान्य कर लिया गया। और डिप्लोमा को किस स्थिति में किया गया कि यदि आपने ओपन से किया है या आपने प्राइवेट से किया है, दोनों रेगुलर नहीं होना चाहिए, तो ये मान्य किया गया। उसके बाद में 2016 का नियम डिप्लोमा और डिग्री के संबंध में कोई भी दिशा निर्देश जारी नहीं करता, वह बात करता है केवल डबल डिग्री की। तो यहां पर दोस्तों 2016 के नियम का ही पालन किया जा रहा है दस्तावेज सत्यापन में, और जो डिग्री और जो डिप्लोमा वाला मैटर है यदि उसमें से कोई एक प्राइवेट है तो किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं। उन प्रकरणों को Dpi में पहुंचने के बाद में शिक्षा समिति की बैठक में निर्णय लिया जाएगा और निश्चित रूप से उनको वेरीफाई कर लिया जाएगा। अब दोस्तों 40वीं मीटिंग में जो निर्णय लिया गया तो वो पॉइंट्स आप भी देख लें कि किस स्थिति में डिप्लोमा और डिग्री और सर्टिफिकेट मान्य किए जाते हैं। तो इसमें दोस्तों जैसा कि आप ये देख पा रहे हैं कि एक डिग्री और एक डिप्लोमा, पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा हो सकता है अथवा सर्टिफिकेट हो सकता है, यदि साथ में आप करते हैं तो मान्य किया जाएगा, लेकिन उसमें शर्त यह है कि एक डिस्टेंस से होना चाहिए या फिर ओपन से होना चाहिए, प्राइवेट होना चाहिए। दूसरा है one post graduate diploma and one diploma certificate, one diploma and one certificate, two post graduate diploma भी मान्य है, टू डिप्लोमा किसी भी स्थिति में हो तो वह मान्य है, और टू सर्टिफिकेट कोर्स भी किसी भी स्थिति में मान्य है। लेकिन किसी भी स्थिति में दोस्तों यहां पर डबल डिग्री मान्य नहीं की जाएगी, उनका रिजेक्शन 101% हो जाएगा। तो दोस्तों डिप्लोमा और डिग्री के बारे में बिल्कुल स्पष्ट हो गया कि यदि उनमें से कोई एक प्राइवेट है तो मान्य कर ली जाएगी, एक्सेप्ट कर लिया जाएगा। चलिए दोस्तों अब हम आते हैं अपने अगले प्रश्न पर।
अब देखिए दोस्तों, जो दूसरा प्रश्न है कि मेरे अतिथि शिक्षक प्रमाण पत्र शुरू के नहीं बने, कुछ बीच के बने जैसा कि अभ्यर्थी ने बताया, और एग्जाम फॉर्म में मैंने 2009 से 200 2018 तक भर दिए और मात्र 10 सालों में 6 साल के बने और उन्हीं 6 साल के अनुभव को मैंने अपलोड भी कर दिया। पूरा ना होने के कारण मैं अब होल्ड पर हूं। अब दोस्तों यहां पर जो मैटर बन रहा है कि जब फॉर्म फिल किया था तो 10 साल तक के भर दिए थे, और लेकिन जब बाद में अपलोडेशन वाली बात आई सामने दूसरी बार, तो वहां पर 6 साल के ही सर्टिफिकेट बनने के कारण अपलोड किए गए। तो दोस्तों जो निर्देश दिए जाते हैं ऑफिसर्स को, तो वो केवल अपलोड की स्थिति को ही देखते हैं कि आपके कंप्यूटर में आपके जो फाइल प्रोफाइल है उसमें क्या शो कर रहा है। यदि वो दोनों डिफर होते हैं तो वो निश्चित रूप से अपने ऊपर न लेकर के उसको होल्ड पर पटक देते हैं। लेकिन यदि आप शर्त पूरी करते हैं 200 दिन की और 3 सत्र में अध्यापन कार्य की, तो आपको वापस जो है बुलाया जाएगा Dpi में और आपसे पूरी जानकारी ली जाएगी। तो आप वो सर्टिफिकेट बिल्कुल कंप्लीट करके तैयार रखें 6 साल वाले ही, लेकिन वो 200 दिन की शर्त और 3 सत्र के अनुभव को जरूर पूरी करना चाहिए। तो आप लोगों को दोस्तों इस स्थिति में कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। यदि आप इसमें शिक्षण संबंधी शर्तों को पूरा करते हैं तो होल्ड से हटा करके वेरीफाई कर दिया जाएगा। तो कोई भी समस्या जो ऐसी है उनको घबराने की जरूरत नहीं है। चलिए दोस्तों, जो अगला प्रश्न है अभ्यर्थी के द्वारा पूछा गया कि मेरा 2011-12, 2013-14 का एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट यानी कि जो अनुभव प्रमाण पत्र था अपलोड नहीं किया, जबकि एग्जाम फॉर्म फिल करते समय किया था। अनुभव प्रमाण पत्र दोस्तों अतिथि शिक्षकों से संबंधित है और जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था कि ये एक मैनुअल मिस्टेक हो गई है, हालांकि इनसे गलती तो हुई है कि जब फॉर्म फिल किया था तो उस समय का और जब बाद में अपलोड करना ही भूल गए तो दोनों को टैली ना होने की वजह से जो वहां के ऑफिसर्स हैं जिनको कि निर्देश दिए जाते हैं और जो भी शोर हो रहा होता है आपकी फाइल में, आपकी प्रोफाइल में, उसी के आधार पर आपके दस्तावेजों का वेरिफिकेशन किया जाता है। तो दोस्तों इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, उन्होंने होल्ड पर कर दिया, वो निश्चित रूप से करते, अपने ऊपर नहीं लेते। Dpi में आपको बुलाया जाएगा, आपसे बातचीत की जाएगी, आप अपने सर्टिफिकेट बिल्कुल तैयार रखें और वहां पर पे जब आप इनको शो कर देंगे तो वेरीफाइड स्थिति आ जाएगी और ये कोई बहुत बड़ी मिस्टेक नहीं है, केवल एक मानवीय भूल है और इससे घबराने की कोई जरूरत नहीं है, ये वेरीफाई हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों, जो अगला प्रश्न मेरे पास है वो है कि गेस्ट अनुभव प्रमाण पत्र एवं बीएड का समान सत्र 2012-13 होने से मैं होल्ड पर हूं। चूंकि मेरा बीएड 2013-14 वाला सत्र था, किंतु बीएड का रजिस्ट्रेशन 7 फरवरी 2013 में हुआ था, सत्र लेट होने से सर्टिफिकेट और डिग्री समान सत्र हैं, तो आप लोगों से अनुरोध है कि मुझे जानकारी दें। तो दोस्तों यहाँ पर दो स्थितियां आती हैं। एक तो ये है कि जो गेस्ट का अनुभव है और जो बीएड की डिग्री आपने की है वो एक ही सत्र में नहीं टकराना चाहिए, और यदि वो एक ही सत्र में टकरा रही हैं तो वो किस कंडीशन में मान्य होगा कि आप जिस जिले में पदस्थ हैं, यदि उसी जिले से आप बीएड कर रहे हैं, यानी कि जो आपका हेडक्वार्टर है वो अलग-अलग जगह पर नहीं है, अलग-अलग जिलों में नहीं है, जैसा कि आदिम जाति कल्याण विभाग और Dpi के एक लेटर के माध्यम से इसको स्पष्ट कर दिया गया था, वो सभी को मालूम है, तो उसके आधार पर उनको मान्य किया जाएगा। अब समस्या आती है कि दोनों चीजें एक साथ पढ़ रही हैं, तो दोस्तों यहाँ पर यह बात है कि आपने जो गेस्ट का अनुभव लिया वो आपका अनुभव पूरा हुआ और उसके बाद में अनुभव पूर्ण होने के बाद में, यानी कि सत्र पूर्ण होने के बाद में जब आप बीएड डिग्री के लिए फॉर्म भर रहे हैं और इसलिए उसका सत्र टकरा रहा है, तो यहाँ पर उनको स्पष्टीकरण Dpi में आपको देना होगा, बताना होगा कि ये तो भाई जब सत्र स्टार्ट हुआ है और उसकी डेट कुछ निश्चित रहती है तो फॉर्म तो फिल करना पड़ता है, तो आपका ये बिल्कुल वेरीफाई कर दिया जाएगा और होल्ड पर से हटा दिया जाएगा। अब दोस्तों जो अगला प्रश्न है कि मेरा सरकारी कर्मचारी में यस है और इसलिए मुझे होल्ड कर दिया गया, जबकि मैं तो जन्म से ही सरकारी कर्मचारी नहीं हूं। यानी कि ये एक मैनुअल मिस्टेक हो गई, उन्हें गलती से जो है सरकारी कर्मचारी पर जो प्रश्न पूछा जाता है फॉर्म भरते समय, तो उन्होंने वहां पर गलती से यस को टिक कर दिया। तो दोस्तों कोई बड़ी बात नहीं है, मैनुअली मिस्टेक हो जाती है। यहाँ पर भी होल्ड करना उनका स्वाभाविक था, क्योंकि सरकारी कर्मचारी होना और नहीं होना तो दोनों डिफर वहां पर दिख रहे हैं। आप कह रहे हैं कि मैं कर्मचारी नहीं हूं, जबकि आपका शो कर रहा है कि आप कर्मचारी हैं, और इस प्रकार से जो एनओसी दिया जाता है वो आपने प्रस्तुत नहीं की, क्योंकि आप तो कर्मचारी हैं ही नहीं। तो दोस्तों यहाँ पर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आपको जब भी बुलाया जाएगा Dpi में इस स्थिति में तो आप बिल्कुल वहां पर स्पष्ट कर दें कि मैं कोई सरकारी कर्मचारी नहीं हूं, मेरा मैनुअल जो है मिस्टेक हो गया है, तो आपको वहां से तुरंत हटा दिया जाएगा और वेरीफाई कर दिया जाएगा, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चलिए अगला प्रश्न आता है कि टेंथ की मार्कशीट में सरनेम नहीं है और इसकी वजह से मुझे होल्ड कर दिया गया। दोस्तों इसमें आप एक नियम का हवाला दे सकते हैं, जैसा कि आप ये देख पा रहे हैं, इसमें है कि यदि नाम उपनाम में किसी भी प्रकार की कोई मिस्टेक आती है और जो डिफर करता है मार्कशीट में, मान लीजिए कि टेंथ में है ट्वेल्थ में नहीं है, या ट्वेल्थ में है टेंथ में नहीं है, या और अन्य ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन में भी इस प्रकार का डिफरेंस देखने को मिलता है, तो आप उनको आराम से कन्विंस कर सकते हैं, कोई विशेष बात नहीं है। इसकी स्थिति में भी आपको होल्ड पर रखने के बाद भी वेरीफाई कर दिया जाएगा और जब ये फाइनल लिस्ट जारी की जाएगी मेरिट लिस्ट की, तो आपका नाम उसमें हंड्रेड परसेंट होगा, तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। और इसमें तो संभवता कि वो आपको बुलाएं भी नहीं, आपका वेरिफिकेशन वैसे ही कंप्लीट कर लिया जाए जैसे ही समस्त दस्तावेज Dpi में पहुंचते हैं या आदिम जाति कल्याण विभाग के हेड ऑफिस में पहुंचते हैं। तो दोस्तों ये छोटी-छोटी मिस्टेक है, लेकिन जो रिजेक्शन का प्रकरण है, जैसा कि मैंने बताया आप लोगों को कि Allied सब्जेक्ट वालों का, डबल डिग्री वालों का यूजीसी के नियमानुसार, और उसके बाद में जो अतिथि शिक्षकों ने एक ही जिले पर रहकर अतिथि शिक्षक में पढ़ाया है लेकिन दूसरे जिले से बीएड या एमए की डिग्री या एमएससी की डिग्री की है तो दोस्तों उनको बिल्कुल भी मान्य नहीं किया जाएगा। और उसके बाद में फाउंडेशन कोर्स वाले जो कि हिंदी और इंग्लिश से भी पास होकर के बैठे हैं तो फाउंडेशन कोर्स को बिल्कुल मान्य नहीं किया जाएगा, क्योंकि इंग्लिश लिटरेचर और हिंदी लिटरेचर आवश्यक होता है वर्ग दो में या वर्ग एक में पास होने के लिए और पात्र होने के लिए। तो दोस्तों मैं समझता हूं कि आप सभी की समस्याएं जो इस स्थिति में आती हैं, इन प्रश्नों के हिसाब से आती हैं, तो वो कंप्लीट हो चुकी होंगी। यदि इसी प्रकार की कोई भी समस्याएं हैं तो आप कमेंट्स बॉक्स में लिख दें, मैं बिल्कुल नियमों के आधार पर उनका निराकरण करने का प्रयास करूंगा। और दोस्तों इसी के साथ में मिलते हैं अगले वीडियो में लेटेस्ट अपडेट के साथ, नई जानकारी के साथ। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करते चलें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।